Dear student, we have to study learning and cultural formation. हमारे पास जो करंट रिसर्च ट्रेडिशंस हैं, मोर कॉमनली जो है वो हमारे पास सोशल कंस्ट्रक्टिवनेस के ऊपर मौजूद है, जहाँ पे हम ये समझते हैं कि जो हमारे बच्चे हैं वहाँ पर हम उसे फोकस कर रहे हैं डेवलपमेंट साइकोलॉजी और फंक्शनलिस्ट साइकोलॉजी के ऊपर। पहले हमें थोड़ा सा कल्चर को अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है, और यहाँ पे जो हम कल्चर की बात कर रहे हैं वो हमारा जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है, जो हमारा स्कूल कल्चर है, हम उसके ऊपर बात कर रहे हैं। स्कूल कल्चर के ऊपर अगर हम देखें तो हमारी इस वक्त तक जो चीज़ें मिसिंग हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ के ऊपर, मैं ख़ास तौर पर बात करता हूँ क्योंकि ज़्यादा फोकस यहाँ पे डेवलपिंग कंट्री का है और एस डी जीज़ के अंदर जो हमारे पास इशू था वो भी उसके ऊपर है। तो यहाँ पर जो चीज़ हमारे पास मिसिंग नज़र आती है वो हमारा क्रिएटिव वर्क है, क्रिएटिविटी नहीं है। हमने जो ट्रेडिशनल एजुकेशन है जिसके ऊपर हमने रोट लर्निंग को फोकस किया हुआ है, उससे जो हमारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं वो क्या आ रहे हैं कि हमारा जो क्रिएटिव वर्क है वो मिसिंग है। और क्रिएटिव वर्क के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें स्कूल का कल्चर ही चेंज करना पड़ेगा। One way teaching learning process से हमें अलहदा होना पड़ेगा और हमें two way teaching learning process से, टू वे टीचिंग लर्निंग का प्रोसेस क्या है कि मैंने बच्चे को बताया है, ये वन वे है, मैं बच्चे से पूछ रहा हूँ और बच्चा भी मुझे बता रहा है और मैं उसको फोकस कर रहा हूँ, मैं उसको इस बात पे मजबूर कर रहा हूँ कि वो सोचने पर मजबूर हो और वो आउट ऑफ द बॉक्स और वो तमाम चीज़ें जो कि आम सिनेरियो से हटकर वो सोच सकता है, वो अपनी सोच का इजहार करे। और उस सोच के इजहार करने के लिए क्या ज़रूरी है कि हमें अपने स्कूल के कल्चर को बेहतर करना होगा। बदलने का लफ्ज़ थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि हमने बिल्कुल तो नहीं बदल कर सकते, बल्कि हमें उसके अंदर एडिशन करना पड़ेगा। और एडिशन क्या करना पड़ेगा, हमें हमें क्रिटिकल थिंकिंग की तरफ लाना पड़ेगा, हमें उसके ऊपर लाना पड़ेगा, दिमाग को खोलना पड़ेगा कि अब आप ये मत समझें कि सिर्फ टीचर ने आपको बताना है, बल्कि आपने इससे आगे भी सोचना है। जब इससे आगे सोचने की बात करेंगे, जब हम क्रिटिकल थिंकिंग की बात करेंगे, तो हमारा टीचिंग लर्निंग जो कल्चर है वो ऑटोमेटिकली बेहतर होना शुरू हो जाएगा और वो बदलना शुरू हो जाएगा। उससे क्या होगा? उससे ये होगा कि हमारी जो नई नीड है, जो हमारी नई स्किल्स हैं, जो हमारी टेक्नोलॉजी के साथ बेहतरी हमें चाहिए, वो हमारे इस कल्चर से, स्कूल कल्चर से हम उसे आगे लेके चलेंगे। और उसके अंदर जो मेन फोकस होगा वो हमारे पास होगा teaching learning process, teaching strategies. अगर हम अपने कल्चर के अंदर टीचिंग स्ट्रेटजीज को रिवाइज कर देते हैं, उसकी मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि हमारे पास अगर हम ओल्ड ट्रेडिशन की बात करते हैं तो टीचर से सवाल करना जो है वो बच्चा हेसिटेट होता था, मायूब समझता था और वो समझता था कि मैं सर से सवाल करूं। ये हमारा एक कल्चर था। अब अगर हम इस कल्चर को चेंज करें और अगर हम ये समझें कि स्टूडेंट भी लर्नर है, को लर्नर है, टीचर भी को लर्नर है, स्टूडेंट के पास भी वो नॉलेज है, स्टूडेंट के पास जो नॉलेज है अगर मैं उसको एक्सप्लोर करने की कोशिश करूं तो हमारा लर्निंग प्रोसेस डिफरेंट हो जाएगा। यानी मैं सिर्फ एक वन वे बताने की बजाय मैं उसके साथ साथ वन वे तो बताना ही बताना है ना, मैं जब हम टीचर हैं तो टीचर ने तो आगे बताना ही बताना है, हम एक नई स्ट्रेटेजी अख्तियार करें और हम वो एक्सप्लोर करें उस नॉलेज को जो स्टूडेंट के पास मौजूद है और उसकी जो क्रिटिकल थिंकिंग है उसको आप एनहांस करें, तो इससे भी हमारी लर्निंग के अंदर जो है वो बेहतरी आ जाएगी।